भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान और मौजूदा समय में इंडिया ए और अंडर 19 इंडिया टीम के कोच राहुल द्रविड़ को राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी यानी एनसीए का हेड ऑफ क्रिकेट नियुक्त किया गया है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि BCCI ने द्रविड़ को बेंगलुरु स्थित एनसीए का हेड ऑफ क्रिकेट नियुक्त किया है। द्रविड़ एनसीए में क्रिकेट संबंधित सभी गतिविधियां देखेंगे और खिलाड़ियों, प्रशिक्षकों और स्पोर्ट्स स्टाफ को कोचिंग, मेंटरिंग, ट्रेनिंग देने का काम भी करेंगे। BCCI के मुताबिक द्रविड़ भारत की पुरुष और महिला टीमों के प्रशिक्षकों के साथ भी काम करेंगे और साथ ही इंडिया ए और अंडर 19 और अंडर 23 टीमों के प्रशिक्षकों का साथ भी देंगे। संन्यास लेने के बाद से ही द्रविड़ देश के युवा क्रिकेटरों को तराशने में लगे हुए हैं। इसे देखते हुए द्रविड़ के एनसीए में आने के अनुमान काफ़ी समय से लग रहे थे, जिस पर अब BCCI ने मोहर लगा दी है। 2016 से राहुल अंडर 19 टीम के कोच हैं और उनके मार्गदर्शन में भारत ने दो बार लगातार अंडर 19 वर्ल्ड कप में फाइनल में जगह बनाई है। द्रविड़ 2018 में टीम को खिताब दिलाने में सफल भी रहे थे। उनके मार्गदर्शन में मयंक अग्रवाल, कुलदीप यादव, श्रेयस अय्यर, पृथ्वी शॉ, ऋषभ पंत जैसे युवा खिलाड़ी निकल कर आए हैं। टीम इंडिया के लिए 500 से ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय मैच खेल चुके राहुल द्रविड़ ने 24,000 से ज़्यादा इंटरनेशनल रन बनाए हैं। टीम इंडिया से रिटायरमेंट लेने के कुछ समय बाद ही उन्होंने कोचिंग करियर अपनाया था, जिसमें वे सफल भी हुए और इस तरह BCCI ने अब उन्हें नेशनल क्रिकेट अकादमी का मुखिया बनाकर नए युवाओं को तराशने की जिम्मेदारी सौंपी है। Bureau report, Desh TV.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.